ये जो halwa आप देख रहे हैं ये कोई सीधा साधा Simple सा halwa नहीं है, बल्कि सौ फायदों से बना हुआ halwa है। इसे मैंने खास तरीके से बनाया है। अगर आप इसे कुछ दिनों के लिए डाइट में शामिल कर लेंगे तो आपके शरीर में कमजोरी, थकान जैसी शिकायत नहीं रहेंगी। अगर आपको स्ट्रेस की दिक्कत है तो वो भी ख़त्म हो जाएगी और साथ में अगर जोड़ों का दर्द रहता है तो उसको भी ये काफ़ी कम कर देगा। इसको खाने के बाद आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। आप अंदर से चुस्त दुरुस्त और अंदर से तंदुरुस्त रहेंगे और इस हलवे का स्वाद भी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है, जो आपके टेस्ट को बहुत पसंद आएगा। हेलो एवरीवन, आइए ऐसे स्पेशल रेसिपी हम शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने दो कप लिए हैं फॉक्स नट्स, जिसे हम फूल मखाने कहते हैं या लोटस सीड्स कहते हैं। इनको हम एक कढ़ाई में डालते हुए इन्हें रोस्ट करना होता है। बिना देसी घी के हमें रोस्ट करना होता है। ये जो फॉक्स नट्स है या मखाने हैं, ये जहाँ से भी आप ड्राई फ्रूट्स लाते हैं वहाँ आसानी से मिल जाते हैं। इसमें बहुत सारे गुणों का खजाना होता है। इसमें जिंक, मैग्नीशियम और विटामिन, कैल्शियम का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। इसमें मात्रा में होता है ये। इसमें एंटीऑक्सीडेंट एजेंट्स पाए जाते हैं, जिससे जो बालों के लिए, स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहता है। ये वेट लॉस में भी आप खा सकते हैं मखाने। अगर आप नींद में हैं, नींद नहीं आती है, टेंशन में रहते हैं, तो इसे आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। ये ब्लड शुगर में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। यहाँ पे हमें बस इसको हल्का सा रोस्ट करना है, ड्राई रोस्ट, ताकि ये बिल्कुल क्रिस्पी हो जाए। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया और हमने इसको एक बार क्रश करके भी देखा, आसानी से क्रश हो रहे थे। तो इसको हम बिल्कुल निकाल लेते हैं इसको और दूसरा पैन गैस पे रखते हैं। इसमें हम एक कप गुड़ डालते हैं और दो कप पानी डालते हैं। आप चाहें तो गुड़ की जगह शक्कर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जैसे सर्दियां आ गई हैं और सर्दियों में गुड़ बहुत फ़ायदेमंद रहता है, इसलिए हम शक्कर की जगह गुड़ यूज़ करेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि गुड़ में सबसे ज़्यादा आयरन पाया जाता है, उससे ज़्यादा और उसमें और भी कई ज़्यादा तत्व होते हैं जो शरीर को बहुत फ़ायदेमंद करते हैं। और बच्चों से लेकर बड़ों तक सबके लिए ये हेल्दी सब्सटीट्यूट है चीनी की जगह पर। तो यहाँ पे मैंने ये गुड़ को मेल्ट करना है, तो बस हमें सिर्फ गुड़ को मेल्ट करना होता है, इसे खूब ज़्यादा पकाना नहीं होता है, सिर्फ मेल्ट करने तक हमें इसको गैस पे रखना होता है। तो यहाँ पे गुड़ मेरा बिल्कुल मेल्ट हो चुका है। इसको अब मैं गैस बंद करते हुए छान लेती हूँ। अगर इसमें कोई भी हल्की सी भी गंदगी भी रहती है तो वो छान के अलग हो जाती है, इसलिए हम इसको बिल्कुल छान लेते हैं। तो ये यहाँ पे हमारा गुड़ का पानी भी बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप बादाम, उससे भी कम बादाम लिए हैं और बादाम तो आप जानते ही हैं कितना फ़ायदा करते हैं। इनको हमने पीस कर पाउडर बना लिया है। ये हमारे हेयर और स्किन के लिए भी बेस्ट रहते हैं। ये दिमाग की सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। आप अपनी डेली डाइट में इसको ज़रूर इंक्लूड करें। यहाँ पे मैंने इसको पाउडर बना लिया है इस तरीके का, ये फाइन पाउडर हमने परफेक्ट बना लिया है। इसको अभी हम साइड से रख लेंगे और इतनी देर में हमारे जो ये लोटस सीड्स थे, यानी कि फॉक्स नट जिसे मखाने कहते हैं, वो भी हमारे बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं और आसानी से हाथ से क्रश हो रहे हैं, बिल्कुल क्रिस्पी हैं। इनको भी हम बिल्कुल अच्छी तरीके से पीस लेंगे मिक्सी के जार में और इसका भी एकदम फाइन पाउडर डाल देंगे। तो ये फाइन पाउडर हमने इसका भी बना लिया और इसको भी एक बाउल में हम निकाल लेते हैं।
एक बाउल में हम इसे भी निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप Like ज़रूर कीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई गैस पे रखेंगे। इसमें हम एक कप डालेंगे गेहूं का आटा और साथ में हम डाल रहे हैं एक टेबलस्पून बेसन। आप चाहें तो सत्तू का आटा भी डाल सकते हैं, जिसे आप चने का आटा भी कहते हैं, सूखे चने का आटा, वो भी डाल सकते हैं। उसमें भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। नहीं तो बेसन का तो आप जानते ही हैं कितना फ़ायदा करता है, कितना ज़्यादा प्रोटीन से भरा होता है। अगर आपको नहीं पता तो आप इसकी प्रोटीन, कैल्शियम की जो इसकी मात्रा है वो आप देख सकते हैं कितनी रहती है। जो बेसन हमारी डेली यूज़ में इंक्लूड रहता है तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। इन्हें हमें धीमी आंच पर आटे और इसे हमें अच्छी तरीके से भूनना होता है। अभी हम इसमें बिल्कुल भी घी नहीं डालेंगे। हमारा जब तक ये आटा और बेसन अच्छे से भून नहीं जाता तब तक हमें घी बिल्कुल नहीं डालना है। देखिए आप, इसकी खास बात भी ये है कि ऐसे हम बहुत कम घी में halwa बनाते हैं। जैसे कि आपने और हलवे खाए होंगे कितने सारे घी में बनाए जाते हैं तो वो नुकसान ही करते हैं। साथ में इसमें अब हमने ये यहाँ पे बादाम है, हमने बादाम को बिना भिगोए ऐसे ही पीस लिया था, तो हमें बादाम को भी अच्छी तरीके से रोस्ट करना रहता है। तो हम बादाम को डाल के भी इसमें अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं। इसमें इतने फ़ायदे हैं इस हलवे में कि अगर आप कुछ दिनों के लिए अपनी डाइट में इसे शामिल कर लेंगे तो उसके बाद इसका नतीजा आप खुद देख पाएंगे कि ये कितना फ़ायदेमंद करेगा, कितना फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि आपके शरीर की चुस्ती और इसे तंदुरुस्त रखता है, बिल्कुल दर्द वगैरह आपकी जो बीमारियां हैं वो काफ़ी कम कर देता है। तो ये बहुत फ़ायदेमंद रहता है। यहाँ पे देखिए हमारा ये जो है आटा, हमने बादाम खूब अच्छी तरीके से इनको भून लिया है। इसमें ही अब ये जो फॉक्स नट्स यानी कि हमने मखाने पीस के रखे थे उनको भी डाल के हम इसे अच्छा सा भून लेते हैं। वैसे तो हमने मखाने पहले ही भून लिए थे तो हमें इसे ज़्यादा भूनने की ज़रूरत ही नहीं है, तो बस हल्का सा इनको हम इसमें मिक्स कर लेते हैं। अब ये हमारे तो सब चीज़ मिक्स हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे घी। तो हमें बस वन फोर्थ कप देसी घी इसमें डालना है, हमें इसमें घी ज़्यादा नहीं डालना होता है। बस वन फोर्थ कप देसी घी डाल के इसको हम खूब अच्छे से चलाते रहेंगे। तो इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हम इसे यहाँ पे अच्छी तरीके से मिक्स कर चुके हैं। अगर आपको लगे बहुत ज़्यादा घी का कम है तो आप इसमें तभी इसमें घी की मात्रा थोड़ी बढ़ाएं, वरना ये परफेक्ट बनता है। यहाँ पे हम इसे अच्छी तरीके से मीडियम सिम गैस पे ही बिल्कुल पकाते रहेंगे। इसमें हमें थोड़ा सा घी कम लगा तो मैंने बस दो स्पून घी इसमें और डाल दिया है। तो इसमें हम खूब अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे ये हमारा halwa जो है बिल्कुल परफेक्टली मिक्स हो चुका है। आप जैसे देख ही सकते हैं हमने इसमें घी वगैरह सब चीज़ अच्छी तरीके से हमारी भुन गई है घी के साथ भी। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स मेम्बर्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं ताकि जो भी कोई ये रेसिपी देके अपने घर पे बनाए और उसके लाभ उठाए, क्योंकि ऐसा halwa, इतना immunity booster halwa आपने शायद ही कभी खाया होगा, जो टेस्ट में भी इतना लाजवाब है कि आपको इसको दोबारा बनाने का बार बार मन करे और बच्चे हों या बड़े सब इसको मांग मांग कर खाएं।
तो देखिए यहाँ पे हमने खूब अच्छी तरीके से इसे भून लिया। अब ये जो गुड़ का पानी था, हमने जो गुड़ का पानी बना के रखा था वो इसमें हम डाल देंगे। हमें शक्कर वक्कर डालनी ही नहीं है क्योंकि हमने पहले ही गुड़ का पानी बना लिया है। इसको अब हमें हलवे को गाढ़ा करना है, जब तक कि ये हल्का सा घी ना छोड़ दे तब तक इसे हमें हल्का भूनना है। तो हम इसे खूब अच्छी तरीके से चलाते रहेंगे। इसे मीडियम सिम गैस पे ही इसको हमें पकाना होता है, ज़्यादा तेज़ गैस पे नहीं पकाते हैं हम इसको। तो देखिए हमारा ये halwa जो है काफ़ी गाढ़ा हो गया है और ये बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गया है। इसे अभी हम क्या करेंगे, एक दो मिनट का ढककर भी अच्छी तरीके से पका लेंगे ताकि ये हलवे जो है एकदम परफेक्टली बनकर तैयार हो, उसका स्वाद इतना लाजवाब तैयार हो कि सब इसको बहुत ज़्यादा पसंद करें। तो इसको हम एक दो मिनट के लिए ढककर भी अच्छी तरीके से पका लेते हैं। इसे हम ढक देते हैं और बिल्कुल गैस को सिम करके इसको हम पका लेते हैं। और देखिए ये हमारा जो halwa है वो बिल्कुल परफेक्टली तैयार हो चुका है। आपको एक बार इसे चलाते हुए मैं दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये हमारा halwa जो है बिल्कुल तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं इस तरीके का immunity booster, healthy calcium, iron सबसे भरपूर, जो हमारी हेयर हो, स्किन हो, शुगर लेवल हो या फिर हमारे प्रोटीन की कमी हो या हमें चुस्ती दुरुस्ती सबकी ज़रूरत हो, वो सब पूरा कर रहा है, वो भी कुछ दिन के लिए इस हलवे को डालने के लिए। इस हलवे का हमारा रेडी हो चुका है तो इसको अब हम सर्व करेंगे। ये ऐसा halwa आपने शायद ही कभी खाया होगा। मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि ये हलवे की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी और आप नेक्स्ट रेसिपी कौन सी देखना पसंद करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ। मैं आप लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी एक नई अच्छी रेसिपी के साथ। आप जब तक इसको अपने घर पे बनाएं और इन्जॉय करें। आज के लिए बस इतना ही। इसे आप घर पे अपने ज़रूर बनाइएगा। Bye bye.